हम अपनी जान के दुश्मन को अपनी जान कहते हैं, हम अपनी जान के दुश्मन को अपनी जान कहते हैं, महबबत की इसी मिट्टी को हिंदुस्तान कहते हैं, हिंदुस्तान कहते हैं, जो दुनिया में सुनाई दे उसे कहते हैं खामोशी, जो आखों में दिखाई दे उसे जो ये दिवार का सुराक है, चाइना, अमेरिका, पाकिस्तान, साजिशों का हिस्सा है, मगर हम इसे अपने घर का रोशनदान कहते हैं, अपने घर का रोशनदान कहते हैं, परम समाननिया, निरनायक मंडल के सदस्यों, सभा में उपस्थित सभी गर्मान निवक्ति, मैं नेह वर्माद देश प्रेम और रश निर्मान के उपलक्ष पर अपने कुछ विचार आप सभी के साथ साजा करना चाहूंगी आजादी आजादी का असली मतलब वही समझ सकता है जिसने कभी गुलामी की हो हम स्वभाग गिशाली हैं कि हमने स्वतंतर भारत में जन लिया यू तो अजादी की लोग 1857 में ही जल चुकी थी जो वर्शाल बनकर 1947 में हमारे देश को आजाद कराई प्राचीन मध्यकालीन और वर्तमान भारत के उधारनों से स्पष्ट करना चाहूंगी कि जब हम फिरंगियों के फेरे में फस गए थे तो रंगदे बसंती चोला की एक वास प समासी चड़ जाते थे तो वो भी अपनी देश भक्ती साबित कर रहे होते थे क्यूंकि ये उस दोर की देश भक्ती की कसोटी थी उसके बाद 62, 65 और 71 के युद्धों में अपना सुहाग गवा देने वाली औरत जब घर के हलात ये हो जाया करते थे कि प्यार भी भरपूर गया मांग का सिंदूर गया नन्ने नौनी हालों की लंगोटियां चली गई छोटी छोटी बेटियों की चोटियां चली गई बाप की कमाई गई भाई की पढ़ाई गई ऐसा एक विस्फोट हुआ पता ही चला रही पूरे जिस्म की ही कई बोटियां चली गई और आपके ल देती थी और उसे पत्र लिखा कर ये भेजा करती थी कि अम्मा ने खत लिखा है बड़े ही चाव से, पुत्र मेरे ना घबरा जाना, एक इंच भी पीछे ना हटना, चाहे इंच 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 इं तब देश बलिदान मांगता था, तब देश लड़ जाने को कहता था, तब देश मर जाने को मिट जाने को फासी चर जाने को कहता था, किन तु आज आज देश लड़ जाने को नहीं कहता, आज देश मर जाने को मिट जाने को फासी चर जाने को नहीं कहता, बलकि मेरे विचार और यदि आप कहेंगे कि साल में दो बार हाथ में तीरंगा ले लेना देश भगती है तो मैं पूछना चाहूंगी कि फुटपात में रहने वाला वो बच्चा ट्रैफिक की छाओं में नंगे पाओं में जब तीरंगा बेच रहा होता है तो क्या इसे आप उसकी देश भगती कहेंगे ये उसकी देश भगती नहीं उसके पेट के भूग की शक्ती है जो से ऐसा करने पर मजबूर करती है क्यूंकि ना मस्जित को जानते हैं ना मस्जित को जानते हैं ना शीवालों को जानते हैं जो पेट के भूगे होते हैं न वो सिर्फ वो सिर्फ भोजन के निवाल को जानते हैं वो सिर्फ भूजन के निवालों को जानते हैं अपने परिवार अपने समाज अपने देश के लिए समर्पन का भाव है देश्वक्ति और हर देश्ट्रोही के जीवन में आने वाला तुफान है हमारी सची देश्वक्ति ताकि हर देश्ट्रोही ये समझ सके कि अ अगर तू परिंदा है तो ये आस्मान तेरा है, अगर तू दरिंदा है तो ये शम्शान तेरा है, भाई चारे से रहना है तो रह इस जमीन पर, वरना ये कबर भी तेरी है और यही कबरिस्तान तेरा है, और यही कबरिस्तान तेरा है, लेकिन एक देश ट्रोही से जादा बढ़ाने में लगे रहते हैं आज के इस दौर में वो युवा जिनके उपर जिम्मेदारी थी अपने देश, अपने समाज, अपने राष्ट्र की आशाओं को बांदे रखने की वही युवा अब चार वाई चार इंच की छोटी सी स्क्रीन पर अपनी कोमल लंगुलियों के घश्रन मातर से अपनी भावनाओं की इमोजी भेज रहा है चार बोतल बोड का काम मेरा रोसका ने भात का भविश्य तबाह कर रखा है हम ना एक ऐसे समाज में जीते हैं जहां लड़कों से बात करता देख जो भाई हड़काते हैं और भूखे नंगे तरपते सोजाते हैं लोग भूखे नंगे तरपते सो जाते हैं लोग मजदूर को मजदूर समझे मजबूर नहीं गरीब को काम दीजिए दान नहीं और अगर दान देने के चुक हैं तो जीते जी रखत दान दीजिए और मरने के बाद अंग दान दे कर किसी मर्ते हुए को जीवन दान दीजिए यही सची देश पक्ती और यही सचा राश्ट्र प्रेम है ना सरकार मेरी है ना रब मेरा है और ना ही ये बड़ा सा नाम मेरा है बस इतनी सी बात का गुरूर है मुझे कि मैं भारत की हूँ और ये भारत मेरा है और ये भारत मेरा है परंतु एक वेचारिक बीमारी हमाई समाज में मुझे नजर आती है। कहा जाता है हम दुनिया के सबसे बड़े लोग तंत्र हैं। जहां हिंदू पैदा होते हैं, मुस्लिम सिक और इसाई भी पैदा होते हैं। लेकिन बदकिस्मती है अब इनसान पैदा नहीं होते। और मेरे विचारों में ना हिंदू की जरुवत है ना मुसल्मान की जरुवत है। राष्ट निर्मान के लिए केवल अच्य है इनसान की जरुवत है। जरा सोच कर देखिए ये पेड पौदे और शकाएं भी परिशान हो जाएं अगर परिंदे भी हिंदू और मुसल्मान हो जाएं एक शेक्षनिक बीमारी भी हमाई समाज में मुझे नजर आती है और बड़े याश्चर्य की बात है जिस तेश ने पुरी दुनिया को तक शीला और नलंदा दे करके विश्युध्याईन शिक्षा की बुनियाद रखी आज विश्युध्यालों में हमारा एक भी विश्युध पकड़ा दिया जाता है और मैं बता दूँ इस शेक्षनिक बीमारी का केवल एक कारण वो ये कि हमाई देश के शिक्षानिती केवल दो तरह के लोगों के लिए बनती है पहले वो जो विद्वान है और दूसरे वो जो धनवान है इसी तरह की कई गजब की बीमारिया है और इन बीमारियों की जो जड़ है ना वो हमारा अंदुश्वास और मेरे विचारों में जब तक इस देश का यूव अपनी सफलता के लिए मंदीरों में जा जाकर नारियल फोड़ फोड़ कर भगवान को रिश्वत लगाता रहेगा हमारे समाज का शिक्षित वर्गी बिल्ल अने शीष नवाया है तो क्यों आस्ता के नाम पर हमने अंदुश्वास फेलाया है मेरे विचारों में हमारा राष्ट्र निमान तब संभव होगा जब इस देश में महिलाओं की पूजा नहीं उनकी इज़त की जाएगी राष्ट्र निमान तब संभव होगा जब स्वश् अने वाला हर एक नागरिक हात बंटाएगा स्वच्छ भार्त स्वश्थ भाद को दिल से अपनाएगा असल माइने में हमारा राष्ट्र निमान तब संभव होगा जब एक गरीब बच्चा मध्यान भोजिन के नहीं बलकि या नर्चन के लिए सरकाई स्कूल की चौकर पर क जुक कि ठोकर हमें पहार से नहीं पथरों से लगा करती है. I being an Indian, I being a student, I being a symbol daughter of this motherland, feel proud to be an Indian और मैं salute करना चाहूंगी सरत पर दिनदात हमारी रक्षा के लिए खड़े हर उस जवान को इस तेश की पुलिस, पुरिशासन और किसान को और इस तेश के हर उस व्यक्ति को जो अपना काम पूरी इमानदारी, पूरी महनत और पूरी लगन से करते हैं जिनके बिना राश्ट निर्मान की कल्प ना करना भी असंभव सा लगता है और आज इस मंच पर पूरी जिम्मेदारी के साथ मैं भारत की बेटी ये कहती हूँ कि हमारा राश्ट निर्मान तब संभव होगा जब हम सब ही, मैं, आप, हम सब मिलकर प्यास करेंगे क्योंकि हमारे देश की जिम्मेदारी नहीं है, हमें आगे ले जाने की हमारी जिम्मेदारी है अपने देश को आगे ले जाने की अपने रष्ड को आगे ले जाने की तो अंत मैं मैं बस यही कहना चाहूँगी मेरा हिंदोस्तान महान था महान है महान रहेगा मेरा हिंदुस्तान महान था महान है महान रहेगा होगा होसला सब के दिलों में बुलंद तो एक दिन पाकिस्तान भी जैहिंद कहेगा पाकिस्तान ही क्यूं सारा जहान जैहिंद कहेगा क्यूंकि क्यूंकि सारे जहां से अच्छा हिंदो सिता हमारा सारे जहां से अच्छा हमारा ये गुलिस्तान हमारा जै हिंद बंदे मातरम